Hello friends, welcome back to my YouTube channel nature care. ये देखिए मेरा गमला कैसे ख़राब हो गया है और अभी कुछ दिन पहले ही मैंने इसके ऊपर से एक वीडियो बना के आप लोगों को दिखाई थी और अभी देखिए कुछ दिनों के अंदर ही कैसे ख़राब हो चुका है। तो ऐसा लग रहा है कि इसकी सारी की सारी जड़ें ख़राब हो गई है, सड़ गई है। तो अगर मैं सोचूं कि ओवर वाटरिंग से ख़राब हुई होगी तो ओवर वाटरिंग से ये हो नहीं सकता क्योंकि इसके साथ वाला गमला बिल्कुल ठीक है। तो ये दो गमले देखिए बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं और साथ में ये कलंचो का पौधा मैंने लगाया था और कलंचो भी मेरा ख़राब हो गया है। तो अभी देखते देखिए पूरी जड़ें ऐसी लग रही है कि शायद किसी चीज़ ने काट लिया है। तो अभी हम देखेंगे कि इसको किसने काट लिया है क्योंकि इतनी बुरी तरीके से सड़ तो नहीं सकती। ऐसा लग रहा है शायद कोई कीड़ा या कुछ इसके नीचे लग गया है जिसने काटा है। ये ये देखिए बिल्कुल कलंचो की जड़ें भी खाई हुई है। तो कभी भी आपको ऐसा लगता है कि आपकी कोई भी पौधे की जड़ें खाई है तो आपने ज़रूर चेक करना है, कई बार इसके नीचे कीड़ा होता है। तो हम इसको उलट के देखेंगे। अभी मैं इसको उल्टा रही हूँ, देखते हैं क्या निकल के आता है इसके नीचे से। ये देखिए मिट्टी बहुत गीली है क्योंकि काफ़ी दिनों से बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है तो काफ़ी गीली मिट्टी यहाँ पे है। ये देखिए वाइट कलर का एक छोटा सा कीड़ा निकल के आया है जिसे हम वाइट गर्भ कहते हैं। आप लोगों ने कभी देखा होगा वाइट गर्भ इसे कीड़े को कहते हैं और ये जड़ों में लगता है और जड़ों को काट के पौधे को सुखा देता है। तो आप लोगों ने हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी कभी आपको लगे कि आपका पौधा सूख रहा है तो इसका क्या कारण हो सकता है, तो आपने ज़रूर इसकी जड़ों को खोल के देखना है। तो इसके नीचे से ये कीड़े निकल के आए और इसे वाइट गर्भ कहते हैं। तो महीने में या छः महीने के अंदर आप लोगों ने कोई भी जहरीली चीज़ जैसे पॉइजन वाली जो चीज़ होती है जिससे स्प्रे वगैरह करते हैं, गिलास में एक गिलास में एक ढक्कन घोल के पौधे की जड़ में डाल देना है। उससे क्या होता है कि वो जो भी इसके नीचे वाइट गर्भ लगा हुआ है वो मर जाएगा और आपके पौधे को वो काटेगा नहीं। जैसे जैसे गर्मी ज़्यादा बढ़ती है और ये मिट्टी के नीचे नीचे ज़्यादा जाती है और ये जड़ों को काट देता है। और ये ज़्यादातर उस मिट्टी में ज़्यादा होता है जिस मिट्टी में हम गाय का गोबर मिक्स करते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि मैं ज़्यादातर कोई भी खाद ना डालते हुए सिर्फ गाय का गोबर ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ। इस वजह से भी इसमें ये सारे के सारे कीड़े लग चुके हैं और मेरे ये तीन चार पौधे ख़राब कर दिए। बट मैं इसे दोबारा से तैयार तो कर लूँगी, बट अभी तो देखना ये है कि इसे सारे में यही है या कुछ और भी है। अभी तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी सारे के सारी मिट्टी में यही निकल के आएगा। मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली है क्योंकि बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही है, बरसातों के दिन है। छोटे छोटे से बच्चे भी इसके निकल के आए हैं, बच्चे भी इसी में पैदा हो गए। देखिए कितने सारे ये निकल के आ गए हैं। तो आपने भी हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी आपको ऐसा लगे कि आपका पौधा सूख रहा है तो आप इसको ज़रूर ध्यान रखें और देखें कि वहीं कहीं उसी की वजह से तो नहीं कट रहा है। तीन गमले से देखिए कितने सारे निकल के आए हैं। तो आप भी अपने गमलों का ध्यान रखें और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.